नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। RIMC दिसंबर 2023 का रिज़ल्ट को आए हुए काफ़ी समय हो चुका है और अब बच्चों के इंटरव्यूज़ चल रहे हैं, ठीक है। तो कुछ मॉक इंटरव्यूज़ हम भी ले रहे थे, जिसमें से हमारा एक स्टूडेंट है Ayushman Singh Shekhawat, he is from Rajasthan. तो इसका भी अभी मॉक इंटरव्यू चल रहा है क्योंकि इसका जो इंटरव्यू है वो है एट्थ ऑफ मई को, ओके। लेकिन अगर मैं बा-, बात करूँ मोहम्मद फरीन का, तो मोहम्मद फरीन का जो इंटरव्यू है वो हो चुका है, ठीक है। तो मोहम्मद फरीन का भी हम मॉक इंटरव्यू ले रहे थे और इसका इंटरव्यू काफ़ी अच्छा गया है। और मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि ये आसाम से है और अच्छा कैंडिडेट है, अच्छा पोटेंशियल है इसका इस बार RIMC क्वालिफाई करने का, फाइनल मेरिट लिस्ट में आने का। तो मैं चाहता हूँ कि जो क्वेश्चंस मोहम्मद फरीन से पूछे गए वो मैं सभी बच्चों से डिस्कस करूँ, क्योंकि एट्थ ऑफ मई को बहुत सारे बच्चों का इंटरव्यू है, तो बहुत सारे बच्चे आज के इस सेशन से बहुत अच्छा एक गाइडेंस ले सकते हैं इंटरव्यू के लिए, ठीक है। कुछ पॉइंट्स मैं डिस्कस करूंगा रिगार्डिंग इंटरव्यू, कुछ पैरामीटर्स हैं, कुछ मॉड्यूल्स हैं जो आप लोगों को देखने ज़रूरी हैं, और साथ ही साथ मैं बात करूंगा उन क्वेश्चंस की भी उन मॉड्यूल से कोरिलेट करके कि अगर आप उन मॉड्यूल्स पे फोकस करोगे तो इसी तरीके के क्वेश्चंस आपसे भी इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक डिस्क्लेमर ज़रूर देना चाहूँगा कि आपको कभी भी किसी भी इंटरव्यू को प्रिडिक्ट नहीं करना चाहिए। अगर जो क्वेश्चंस फरीन से पूछे गए ज़रूरी नहीं है वो क्वेश्चन आपसे भी पूछे जाएँ, ठीक है। और जो मैं बताऊँ ज़रूरी नहीं कि वही क्वेश्चंस आपसे भी पूछे जाएँ। इंटरव्यू में कुछ भी पूछा जा सकता है, क्या पता आपसे सिर्फ इंट्रोडक्शन पूछा जाए और वहीं पर आपका इंटरव्यू पूरा हो जाए, क्या पता आपसे कुछ साइंटिफिक फैक्ट्स, कुछ साइंस के फिनोमेना पूछे जाएँ और वहीं पर इंटरव्यू खत्म हो जाए, क्या पता कुछ बच्चों से तो गाना, गाने भी गवाए जाते हैं, ये भी हमने देखा है, और वहीं पर इंटरव्यू खत्म हो जाए। तो इंटरव्यू को आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, हाँ, लेकिन कुछ प्रिपरेशन होती है अपने बारे में, ठीक है, आ, अपने पर्सनालिटी के बारे में एक अपना एक्सप्रेशन सही करना पड़ता है, तो कुछ चीज़ें वो इंपॉर्टेंट है, आइए उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं उन पैरामीटर्स के बारे में बात करना चाहूँगा जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक गाइडेंस मैं आपको दे रहा हूँ इंटरव्यू के लिए, guidance for interview. So there are three important parameters, और उसके बाद मैं मोहम्मद फरीन के जो क्वेश्चन हैं वो भी आपके साथ ज़रूर डिस्कस करूंगा। देखिए, गाइडेंस में जो सबसे पहला पॉइंट है वो है कि आपको ना अपना इंट्रोडक्शन आना चाहिए। मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन यहीं से बनते हैं और डेफिनेटली ये सवाल फरीन से भी पूछा गया, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। अब इंट्रोडक्शन देते वक्त आप अपना नाम बता रहे हैं, आप अपनी, आप अपनी जगह बता रहे हैं जहाँ से आप बिलोंग करते हैं, आप अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन बता रहे हैं, आप अपनी फैमिली के बारे में बता रहे हैं, आप अपनी हॉबीज़ बता रहे हैं, ओके, और आप अपना फ्यूचर एम बता रहे हैं। तो ये जो सारे पैरामीटर्स हैं इनसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। पूरा का पूरा इंटरव्यू इन टॉपिक्स के अराउंड घूम सकता है। नाम से रिलेटेड आपसे पूछा जा सकता है, what is the meaning of your name, what is the significance of your name in your personality, Place you belong to, बहुत सारे जोग्राफिकल क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। And then your highest qualification, कौन सी क्लास में हो, कौन से स्कूल में हो, स्कूल के बारे में पूछा जा सकता है, स्कूल से रिलेटेड फ्रेंड्स कितने हैं, टीचर्स कौन कौन है, who is your best teacher, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। फैमिली के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन हैं, मतलब you should be very thorough with your family कि आपको मालूम होना चाहिए कि कौन मेंबर क्या है, क्या लाइफ में करना चाहता है, क्या। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं sir my father is a is a government employ. क्या मतलब बनता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय, क्या है स्पेसिफिक बताओ। जैसे मेरे फादर हैं, my father is an executive engineer in public work department, right now posted in so and so place. Okay, तो स्पेसिफिक बताना बहुत ज़रूरी है। हॉबीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हॉबीज़ से भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं क्योंकि हॉबीज़ से भी आपकी पर्सनालिटी इन्हांस होती है। तो हॉबीज़ कैसे आपकी पर्सनालिटी पे फ़र्क डालती है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्योंकि देखिए आर्मी की जो लाइफ है ना वो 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 किसी किसी सिचुएशन में बड़ी स्ट्रेसफुल है, तो हॉबीज़ में बहुत ध्यान देना पड़ता है क्योंकि हॉबीज़ की वजह से ही ना आप उस स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हो। ओके, जैसे मैं बैडमिंटन खेलता हूँ, ठीक है, अब अब मेरी अपनी फैमिली भी है, स्टूडेंट्स भी हैं, एकेडमी भी है, लेकिन जब मैं बैडमिंटन खेलता हूँ ना तो जो भी प्रॉब्लम्स हैं लाइफ की या जो भी मतलब आप कह सकते हो ना जो भी मेरे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो भी मेरे कमिटमेंट्स हैं, चाहे वो फैमिली हो चाहे स्टूडेंट्स हो, मैं सब भूल जाता हूँ। ठीक है, तो मेरे लिए एक मेडिटेशन है, ठीक है, बैडमिंटन खेलना और स्टार गेजिंग करना। तो मेरी हॉबीज़ ऐसी है कि कहीं ना कहीं मुझे आ, मतलब it's like meditation, कहीं ना कहीं मेरा जो स्ट्रेस है वो दूर हो जाता है। इसीलिए हॉबीज़ पे इतना स्ट्रेस दिया जाता है कि आपकी हॉबी क्या है, कोई हॉबी है भी कि नहीं है, आपने कोई हॉबी इनकलकेट करी नहीं करी, करी तो उससे आपको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं। और फिर एम से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप क्या बनना चाहते हैं, what is your aim. Okay, अगर आर्मी ज्वाइन करना है तो क्यों ज्वाइन करना है आप, क्योंकि ये सारा इंटरव्यू RIMC के लिए है तो वाई RIMC ये सवाल भी पूछा जाता है। मैं अभी मोहम्मद फरीन के क्वेश्चंस आपसे डिस्कस जरूर करूंगा। So this is the first module. The second module is general awareness. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जनरल अवेयरनेस में मेजॉरिटी आपसे करंट अफेयर्स के बारे में बहुत पूछा जाता है, जो भी करंट में चल रहा है, what ever is going on. अगर रशिया और यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो उसके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। दुबई में फ्लड्स आई हैं उसके बारे में भी पूछा जा सकता है, आईपीएल चल रहा है उसके बारे में भी पूछा जा सकता है। तो ये जनरल अवेयरनेस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी क्वेश्चंस फरीन से पूछे गए, वो भी मैं आपके सामने ज़रूर लाऊंगा। And the third parameter is your observation skills. Observation skills ये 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 बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, the third parameter. भाई आप कहीं भी जाओ तो ऑब्जर्व करना तो ज़रूरी है ना यार। आपको अपनी सोसाइटी के बारे में अगर आपको नॉलेज नहीं है कि आप अपनी सोसाइटी को कैसे चेंज कर सकते हैं, क्या इन्हांस कर सकते हैं अपनी सोसाइटी में। जैसे मुझे लगता है कि मेरी सोसाइटी में ज़्यादा ट्रीज होने चाहिए, कुछ और पार्क्स होने चाहिए, ठीक है। तो मैंने ऑब्जर्व किया है ना, मैंने देखा है ना कि मेरी सोसाइटी में क्या कमियां हैं। Roads are not in the proper condition of my society, तो मैं चाहूँगा कि रोड्स अच्छी हों वहाँ की, ठीक है, हेल्दी एनवायरनमेंट हो, पार्क्स हों, आसपास स्कूल्स अच्छे हों, मॉल्स हों, ठीक है। तो उसी तरीके से आपको भी ऑब्जर्व करना पड़ेगा, ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं आपसे, ठीक है। तो आइए, ये तीन पैरामीटर्स हैं जिनके ऊपर हम लोगों ने बात करी और अब डायरेक्टली मोहम्मद फरीन के क्वेश्चंस को मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। देखिए, मोहम्मद फरीन से क्वेश्चंस कौन कौन से पूछे गए। सबसे पहले आप पूछा गया कि tell me something about yourself, ठीक है। और यहाँ से बहुत सारी चीज़ें घूमती हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। एंड then finally उसने बताया होगा कि sir I want to join army, क्योंकि वो आर्मी बैकग्राउंड से हैं, उसके फादर पहले आर्मी में थे, फिर वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया, फिर उनके फादर ने एक बैंक ज्वाइन किया आसाम में, तो वहाँ से भी रिलेटेड देखना भी क्वेश्चंस कैसे पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है वाई आर्मी, ओके। तो ये क्यों पूछा गया? क्योंकि वो आर्मी ज्वाइन करना चाहता है। Then how many chiefs did RIMC produced. अब RIMC आप जाना चाह रहे हो तो यार RIMC ने कितने आर्मी के चीफ दिए हैं, वो तो एक सवाल इंपॉर्टेंट बनता ही बनता है, या एयरफोर्स के या आर्म फोर्सेस के, तो वो भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। RIMC के बारे में उसका पुराना नाम क्या है, कब स्टैब्लिश हुआ है, तो RIMC के बारे में भी इंफॉर्मेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी कौन करंट प्रिंसिपल है RIMC का, उसकी क्या रैंक होती है, वो सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए। मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट इन गुवाहाटी, ठीक है, ये गुवाहाटी लिखा हुआ है क्योंकि वो आसाम का रहने वाला है, तो उससे कुछ कुछ मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट गुवाहाटी में पूछ ली गया। अगर आप उत्तराखंड के रहने वाले हो, देहरादून के हो, तो आपके आपको यहाँ के भी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के बारे में मालूम होना चाहिए। एनसीसी, ठीक है, क्योंकि जब बच्चे एनसीसी में होते हैं, नेशनल कैडेट कोर, तो एनसीसी से रिलेटेड भी क्वेश्चंस उनसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि सभी से पूछे जाएंगे, बट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपका बैकग्राउंड एनसीसी से रिलेटेड है तो आपसे एनसीसी से भी पूछे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अच्छा, how will joining RIMC help you to be a good army officer, ठीक है। तो क्योंकि बच्चे बोलते हैं ना वाई RIMC, तो बोलते हैं कि अगर अच्छा ऑफिसर बनना है तो RIMC ज्वाइन करना ज़रूरी है, ठीक है। तो आपसे ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि RIMC आपको कैसे हेल्प करेगा एक अच्छा आर्मी ऑफिसर बनने में, okay. Then the difference between a military leader and a leader, ठीक है, अगर एक मिलिट्री लीडर है और एक नॉर्मल लीडर है तो उन दोनों में क्या डिफरेंस है, ये ऐसे भी सवाल पूछे गए, ठीक है। ये सारे ऑब्जर्वेशन सवाल हैं। यूक्रेन रशिया कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है, this are all related to general awareness. Dubai floods, फिर एक सिचुएशन भी दी, देखो सिचुएशन क्या दी, if you are an army officer posted in Manipur, तो आप कैसे मणिपुर के जो राइट्स हैं उनको आप रोकते, ठीक है। तो ये सारा जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड है और उससे रिलेटेड एक सिचुएशन भी आपको दे दी। And then changes you will do in your society या changes you will do in army society, क्योंकि आर्मी बैकग्राउंड से था तो कहीं ना कहीं आर्मी सोसाइटी में भी रहा है, आर्मी वाले एरिया में, क्वार्टर्स में भी रहा है आर्मी के, या कैंटोनमेंट एरिया में भी रहा है। और क्योंकि बाद में उसके फादर ने बैंक ज्वाइन कर लिया था तो एक सिविल लाइफ भी उसने देखी है, सिविल सोसाइटी में भी रहा है। तो दोनों में वो क्या चेंजेस लाना चाहता है वो भी उससे पूछा गया है, ठीक है। So this were the questions asked by Mohammad Fareen. तो इसमें तीनों पैरामीटर्स कवर्ड हैं।
अबाउट योरसेल्फ, जो आपके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन है वो तो इम्पोर्टेंट ही है, जनरल अवेयरनेस और आपके ऑब्जर्वेशन स्किल्स। ओके, तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेशनल लगा होगा। ओके, अगर आप इस वीडियो से कहीं ना कहीं रिलेट कर पाते हैं या आपके नज़र में कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसका इंटरव्यू है rimc का, तो आप ज़रूर इस वीडियो को उसके साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। मैं सभी बच्चों को, स्टूडेंट्स को ऑल द बेस्ट करना चाहूँगा जिसका इंटरव्यू अभी आने वाला है। और कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और जो नीचे दिए गए नंबर्स हैं उसमें आप ज़रूर मैसेज कीजिएगा कि आपसे इंटरव्यू में क्या क्वेश्चंस पूछे गए, ताकि मैं इसी तरीके का सेशन लाऊं और बच्चों को बताऊं कि ऐसे ऐसे क्वेश्चंस बच्चों से rimc के इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। तो that's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।